कि इस бы प्र होंगे तो आज हम आपने राभ पैरट के वेबीज को फीड करवाएंगी और फीड कैसे त्यार कि जाती है वो भी आपको तरीका बताओंगा और फीड कैसे वेबीज को करवाई जाती है वह भी आपको दिखाऊंगा तो चलिए तो गाइस सबसे पहले हम नेम गरम पानी लाएंगे उसके बाद कुछ इस तरह का हमारे पास होना चाहिए सुरेंज है और यह वाल है साइकिल वाला तो अब हम फीड त्यार करते हैं कि बस अतनी फीड त्यार करने है जितने बेबी आुराम से खा लें ज्यादा फीड नहीं त्यार करनी ठीक हो गया गया कई तो अबक्राबन के थर लियाते हैं यह फीड़ बर्ड शॉप से मिल जाती है आप भी फीर ख़shireशाने का हक전 है तो केस्वी केकल लाई यह सबसे अच्छी होती है तो मैंने शाम के वक्त इनको फीड करवा दी थी इसके अब थोड़ी सी फीड करवानी है ज्यादा नहीं करवानी है देखें बस बहुत है इतनी सी तो इसमें नीम गरम पानी डालना है ज्यादा गरम नहीं डालना और ठंदा पानी भी नहीं डालना तो अब हम इस field को mix करेंगे इसे बंद करके साइट पे रख लेते हैं इदा तो इस field को अच्छी से mix कर लेते हैं यह जहां रखिये गए यह ज़्यादा सख्त भी नहोर ज्यादा नरूर्म भी नहोर। यह देख, ऐसर ठीक है तो हम अब इस फीड को भरेंगे इसमें फीड को अंजक्शन में भरेंगे और इसे एक विब्य उठाएंगे आजाओ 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 यह दिखें गाइस कितना प्यारा लागे तो इसको फीड करवाते हैं यह दिखें बढ़ी शोक से का रहा है इस फीड से बीब्य बहुत जल्दी ग्रो करते हैं बहुत जल्ती बड़े होते हैं तो इसलिए मैं तो आपको भी रोकमेंट करूँगा कि कि आप भी यही फीड को खिलाएं बढ़ी शोक से खा रहा है तो यह थो वासा और इसमें पानी आड़ कर लेते हैं यह वैसे तो माशाला हमारे बीबी दंद्रूस्त हैं कोई मस्का नहीं है तो मैं कहता हूं इसके लिए इतनी काफी है तो हम दूसरे बीबी को खिलाते हैं यह देखे हैं यह थोड़ा सा कमजोर कमजोर है लेकिन कोई बात नहीं आजा आजा तुभी इदर हैसे यह देखें इसी तरा इंजेक्शन भरें बस अपने यह दियान लगना है पानी नीम गरम हो ज्यादा गरम ना अगर ज्यादा गरम होगा तो बीबी का जो पेट है वो गरम हो जाएगा और उसमें दाले निकल आएंगे अगर ज्यादा ठंडा होगा तो आपको बेबी बीमार हो सकते हैं ना ज्यादा ठंडा और ना ज्यादा घरम बस दरम्यान असा नीम कराँ है हमारे बेबी से तर बैठ जा तो भी किदर जा रहा है इसे मैं बढ़ने तो इस बेबी को इसी बेबी को खिलाना है इस चोटा है तो इस बेबी को खिलाना है तो बहुत है जिसका पेट भर गया है और यह जो थोड़ी सी रहागी है यह हम यह बड़े वाले बेबी उसको खिला देंगे इदर आ यार इदर आ तुझे खिला हुआ है यह नहीं देखिए तो बहुत है इनके लिए इतनी फीडी काफी है इससे साइड पर रख देते हैं और इन्हें हम दोबरा इनकी जगा पर रख देते हैं यह जो बॉक्स मैं लेके आया था उसी बॉक्स मैंने बड़े बॉक्स में रख दूँ तो यह देखिए हमारे भी इतने खूबसूरत लख देते हैं ज्यादा आप तमने करने बस फीड भी करवा दी सब कुछ हो गया बस अब इन्हें अरहाम की जरूरत है यह देखिए तो आपको यह वीडियो कैसी लगी हमें जरूर बताएं अगर वीडियो अच्छी लगी तो हमें लाइक करें कमेंट करें और अगर आप हम हमारे चैनल पर न्यूँ हैं तो हमें जरूर सब्सक्राइब करें कल मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तर के लिए अल्ला आपीस